अब टीम का comparison बहुत important है दो टीम्स को आप पे compare करेंगे कि टीम्स पावर प्ले के अंदर कैसे बैटिंग करती है टीम इंडिया पावर प्ले में 64 रन बना चुकी है दोनों का same template है और अस्टिली और इंडिया का दोनों टैग करते हैं पावर प्ले में सामने रोई शर्मा गिल ये क्लिरली दिख रहा है दस मैचस के अंदर टीम इंडिया ने 654 रन बनाया है आउस्टिली ने 620 रन बनाया है पावर प्ले के अंदर और बैटर आप देखेंगे अबरेज इंडिया के 65 क्योंकि उन्होंने 10 विकेट गवा है आउस्टिली ने पावर प्ले में 16 विकेट गवा है और 37 की उसद है अब चलता है मिडल फेस के तरब ओवर 11 से 25 की बीच में टीम इंडिया ने 10 मैच में 11 विकेट गवाया है 812 रन बनाया है आउस्टिली ने 743 रन बनाया है और 17 विकेट गवाया है आउस्ट 44 की इंडिया की 74 की आउस्ट है यहाँ पर इंडिया जीत रही है मिडल फेस ओवर 26 से 40 की बीच में आउस्टिलीया दस मैचेस में साड़े 800 रन बना चुकी है 21 विकेट है इन्होंने गवाया है 21 विकेट बल्ले से इस फेस के अंदर चालिस की आउस्ट है टीम इंडिया थोड़ा सा स्लो खेलती है फेस के अंदर ओवर 26 से 40 की बीच में 826 रन्स है क्योंकि उन्होंने बॉल ही ज़्यादा फेस नहीं करी यह दिखा आप कितनी बॉल फेस करी है 813 बॉल नहीं खेलती है यह सब 124 का स्टाइग रेट है टूटल्स रन्स कूड़ भाई बोड इस टीम इंडिया इस वर्ल्ड कप के अंदर 2810 रन्स बना चुकी है ऑस्टिलिया 2720 रन्स बनाई है क्लिरली इंडिया डॉमिनेट कर रही है बॉलिंग डिपार्टमेंट देखते है पाउर प्रेग अंदर टीम इंडिया 10 मैच निकाली है और उस्टिलिया रिपयशंता शुटील्या, जिर्श अच्छीन सुटील्या रन्स के अन्डेर से निकाले है नेस्व एस-टीम इंडिया 10 मैच मेह बीस निकाली बादाना मेरे को कौन G3 इस मैच के अंदर